गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, aapkistudy dot com online class में फिर से आपका स्वागत है। आज हम स्पोर्ट्स से संबंधित एक टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं। आप लोगों को पिक्चर में दिखाई दे रहा होगा, भारतीय हॉकी टीम है जो कि इस चैंपियंस ट्रॉफी में जो कि एक कीर्तिमान हासिल किए हैं भारतीय हॉकी टीम, तो उस पर भी हम चर्चा करेंगे। चलिए हम इस एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी से संबंधित परीक्षाओं में क्या-क्या पॉइंट्स आ सकते हैं, क्वेश्चन क्या-क्या आ सकते हैं, उस पर हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम लोगों को देखना है कि एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी का आयोजन जो है कहाँ पर किया जा रहा था, तो बांग्लादेश की राजधानी ढाका में आयोजित किया जा रहा था। और ये जो एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी का आयोजन जो किया जा रहा था वो पुरुषों का था। इस एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी का विनर कौन रहा? प्रशांत महासागर में एक देश है दक्षिण कोरिया, जो कि जापान को हराकर ये जो है हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी का विजेता रहे। नेक्स्ट पॉइंट हम लोग देखेंगे, हम बताया अभी कि एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी का आयोजन बांग्लादेश की राजधानी कहाँ पर हुआ, तो ढाका में। और ये पुरुषों का चैंपियंस ट्रॉफी था। इस चैंपियंस ट्रॉफी में दक्षिण कोरिया जो है जापान को हराकर इस ट्रॉफी को जीते। इस ट्रॉफी में भारतीय हॉकी टीम खास इसलिए हो जा रहे हैं कि पहली बार भारतीय पुरुष हॉकी टीम इस चैंपियंस ट्रॉफी में कांस्य पदक जीते पहली बार। इससे पहले जो है भारतीय हॉकी टीम इस चैंपियंस ट्रॉफी में जो है कांस्य पदक पहले नहीं जीते, जीते थे। तो इस चैंपियंस ट्रॉफी में पहली बार जो है कांस्य पदक जीते। लेकिन इससे पहले जो है भारतीय हॉकी टीम जो है तीन स्वर्ण रजत, एक रजत पदक और इस बार एक कांस्य पदक, यानी पहले से जो है तीन स्वर्ण पदक, एक रजत पदक, चार जो है पदक पहले से भी जीत चुके थे भारतीय हॉकी टीम। तो इस बार hockey champions trophy में कांस्य पदक को जीतते हुए टोटल जो है, कुल जो है, अब तक जो है इस चैंपियंस ट्रॉफी में कुल पांच पदक जो है जीते हैं। तो चलिए हम कुछ डायग्राम से भी आप लोगों को बता दे रहे हैं कि आप लोगों को बहुत जल्दी याद हो जाएगा। तीन स्वर्ण, एक रजत, एक कांस्य पदक जीते। और भारत जो है एक कांस्य पदक जो जीते 2021 में, भारत जो है 4-3 से पाकिस्तान को पराजित करते हुए इस पदक को भारतीय हॉकी टीम ने हासिल किया है। तो इसको भी याद रखिएगा कि किस टीम को हराकर एक कांस्य पदक जीते भारत, तो पाकिस्तान टीम को। हम डायग्राम में बनाया है कि भारत जो है अभी तक कुल कितने पदक जीते हैं, तो पांच पदक, जिसमें से हम डायग्राम में ये बताने की कोशिश किए हैं कि भारत जो है स्वर्ण पदक जो है तीन बार जीते हैं, 2011 में, 2016 में, 2019 में तीन पदक जीते हैं और एक रजत पदक जो है 2012 में जीते हैं और कांस्य पदक जो है 2021 में जीते हैं। ये सभी पॉइंट्स जो है ध्यान रखना है कि भारत जो है एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी में पुरुषों का अभी तक कुल पांच पदक जीते हैं, जिसमें से तीन स्वर्ण पदक 2011, 16, 2019 में जीते हैं और एक रजत पदक 2012 में जीते हैं और इस बार जो है कांस्य पदक 2021 में जीते हैं। भारतीय हॉकी टीम का खास बात इस मायने में हो जाता है कि भारतीय हॉकी टीम ने इस एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी में पहली बार जो है कांस्य पदक जीते हैं 2021 में। इसमें ये भी ध्यान रखना है आप लोगों को कि फर्स्ट पोजीशन पर, यानी इस एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी में फर्स्ट पोजीशन पर कौन रहे, दक्षिण कोरिया रहे और सेकंड पोजीशन पर जो उप विजेता रहते हैं वही देश होता है, सेकंड पोजीशन पर जापान रहे और भारत का स्थान कितना रहा, तीसरा रहा। इस एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी से संबंधित जो है हम जितने भी पॉइंट्स बताए इतना ही जो है ध्यान में रखना है। हम फिर से आप लोगों को एक बार हम रिव्यू करते हैं कि इसमें क्या-क्या पॉइंट्स को हम लोगों को ध्यान में रखना है जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इम्पोर्टेंस है।
तो हम बताएं सबसे पहले कि इस बार 2021 में पुरुषों का एशियन हॉकी चैंपियनशिप का आयोजन किया गया, जो कि बांग्लादेश की राजधानी ढाका में संपन्न हुआ। इस चैंपियंस ट्रॉफी में विजेता टीम जो है दक्षिण कोरिया रहे और वो किसको हराए तो जापान को। और फर्स्ट पोजीशन में जो है फर्स्ट स्थान जो है बनाए हुए रखे दक्षिण कोरिया और सेकेंड स्थान जापान और थर्ड पोजीशन पर तीसरा स्थान में भारत का स्थान रहा। इसके बाद नेक्स्ट पॉइंट में हम बताएं कि भारतीय हॉकी टीम इस मायने में खास हो जाती है कि पहली बार जो है इस चैंपियंस ट्रॉफी में कांस्य पदक जीते और पाकिस्तान के साथ जो है इस कांस्य पदक को जीतने में, मतलब पाकिस्तान के साथ जो है मुकाबला हुआ था, पाकिस्तान को हराकर एक कांस्य पदक जीते। उसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट में बताया कि भारतीय हॉकी टीम जो है पुरुषों का एशियन हॉकी चैंपियंस ट्रॉफी में अभी तक कुल पांच पदक जीते हैं, जिसमें हम डायग्राम से बताने का कोशिश किए कि स्वर्ण पदक जो है तीन बार जीते 2011, 2016, 2019 में, और रजत पदक जो जीते 2012 में जीते और इस बार जो है कांस्य पदक 2021 में जीते। तो टोटल जो है पांच पदक जीते। इतना ही सारा जो है पॉइंट्स इस चैंपियंस ट्रॉफी से इम्पोर्टेंस है। आप लोगों को समझ आ गई होगी अच्छा से। आज की क्लास हम यहीं समाप्त करते हैं। अब जो है हम नेक्स्ट टॉपिक पर नेक्स्ट वीडियो में चर्चा करेंगे। और हाँ, एक बात आप लोग ज़रूर ध्यान रखिएगा, आप इस चैनल को जो है सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के पास शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। थैंक यू दोस्त।